हेलो दोस्तों, welcome back once again to our channel Billion Education. Our aim is to reach billion as well as to teach them also. तो आज दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल के बारे में। आप सब जानते ही हो मेटल हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। सारे ह्यूमन सोसाइटी में अगर आप देखो तो हर जगह मेटल ने बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया है। जो आज लेविश लाइफ है, आप देख रहे हो कार, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, सब कुछ, हर एक चीज़ आप अगर आप लो तो उसमें मेटल का बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। तो मेटल मिलता कैसे, ये सारी बातें आप टेंथ स्टैंडर्ड metallurgy चैप्टर में पढ़ चुके हो। सिंपल सी बात है, कुछ मेटल होते हैं जो फ्री स्टेट में मिलते हैं, जैसे gold, silver, प्लैटिनम। अब ये क्यों फ्री स्टेट में मिलते हैं? क्योंकि ये इनर्ट होते हैं, ये बिल्कुल रिएक्ट नहीं करते। लेकिन दूसरे जो मेटल हैं वो आपको फ्री स्टेट में नहीं मिलेंगे। क्यों फ्री स्टेट में नहीं मिलेंगे? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। तो कहाँ मिलेंगे? कुछ ऐसे स्पेसिफिक स्पेसिफिक पार्ट हैं अपने अर्थ पे जहाँ पे ये मिलते हैं और उन्हें हम क्या कहते हैं? माइंस कहते हैं। ठीक है, तो माइंस में जो अर्थ, अर्थ में जो माइंस है उसमें जो मेटल है वो कंबाइंड स्टेट में होता है। अब कौन सा फॉर्म है कंबाइंड? जैसे कार्बोनेट, सल्फेट, सल्फाइड, ऑक्साइड, ये सबका फॉर्मूला भी पता होना चाहिए। C O three two minus, S O four minus two, S minus two, oxide O minus two, ये सारी चीजें। ठीक है, और मेटल के कंबाइंड फॉर्म को हम लोग क्या कह देते हैं? उनका सॉल्ट कह देते हैं। ठीक है, a few metals are non reactive and occur in free state in earth crust, for example silver, gold and platinum. अब ये क्यों नहीं रिएक्ट करते, इसके पीछे का रीजन तो आप जान ही गए होंगे, क्योंकि ट्रांजिशन मेटल हमने पढ़ लिया है। इनका जेड इफेक्टिव बहुत ज्यादा स्ट्रांग होने के वजह से आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन पे न्यूक्लियस का अट्रैक्शन बना होता है और उनके इलेक्ट्रॉन इजीली फ्री नहीं होते रिएक्शन के लिए, यही कारण है। आगे देखिए मिनरल। अब मिनरल क्या है, देखिए मैं सिंपल शब्दों में बताऊंगा आपको। जमीन को आपने खोदा और जो कुछ भी आपको मिला उसे मिनरल कहते हैं। तो क्या आप जमीन का कोई भी हिस्सा खोदते बैठोगे? आप जिस घर में हो वो घर को खोद दोगे? ऐसा तो नहीं है। सिंपल सी बात है, आपकी कुछ डिजायर होगी, राइट, उस हिसाब से आप डिगिंग करोगे। तो हम जाते हैं वो पर्टिकुलर साइट पे जहां पे हमने ऑलरेडी टेस्टिंग की है कि हमारा डिजायर्ड मेटल मिलेगा, वहीं पे जाके हम डिगिंग करते हैं। और डिगिंग करने के बाद, अरे सर डिगिंग मतलब क्या? अरे खोदना मेरे भाई। डिगिंग करने के बाद जो कुछ भी मिल गया उसे हम कहेंगे मिनरल। तो मिनरल क्या होता है? Naturally occurring substance found in the earth crust containing inorganic salt, solid, siliceous matter, etc is called as mineral. देखो भाई, सिलिकॉन जो है ना, सिलिकॉन वो अपने अर्थ पे सबसे ज्यादा मिलता है। मैं आपको बताऊं, अर्थ क्रस्ट मतलब लिथोस्फीयर का अगर लो तो 46 टू 47% आपको सिर्फ क्या मिलेगा? सिलिकॉन मिलेगा। मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है ये, मोस्ट अबंडेंट मतलब सबसे ज्यादा मिलने वाला।
द मिनरल, सर एक सिंपल वर्ड में बताओ ना मिनरल क्या होता है। अरे मिनरल मिक्सचर होता है यार बहुत सारी चीजों का, simple. The mineral which contains high percentage of metal, कौन सा मेटल? डिजायर्ड मेटल जो आपको चाहिए। मान लीजिए आपको आयरन चाहिए तो आयरन के अलग-अलग मिनरल होते हैं, लेकिन वो मिनरल जिसमें से आयरन इजीली निकल सके, ज्यादा क्वांटिटी में निकल सके और पॉल्यूशन भी कम करे, तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? उसे हम उसका ओर कहते हैं। हाँ सर समझ में आया, खींचे मुझे कोई डोर तेरी ओर तेरी ओर। अरे सर गाना भी गा रहे हो, अरे राइमिंग है मेरे भाई, गाना तो गाना ही चाहिए, लेकिन हर समय नहीं गाना चाहिए, नहीं तो कलेक्शन हो जाएगा। देखो यहाँ पे list of minerals and ores of some transition metals, ये आपको याद होना चाहिए साथी। क्यों? क्योंकि ये आपको क्वेश्चंस में आएगा, ओके, एमसीक्यू वाले क्वेश्चन में, ओके, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में, तो आपको ये ओर का फॉर्मूला याद रखना होगा। Haematite F E two O three, magnetite F E three O four, ये मिक्स्ड ऑक्साइड है, इसमें F E O plus F E two O three होता है, ठीक है। ये आयरन का प्लस थ्री है और मैग्नेटाइट में प्लस टू और प्लस थ्री दोनों होते हैं। आया समझ में? फिर नेक्स्ट जो है वो लिमोनाइट है, limonite two F E two O three dot three H two. Sir क्या वाटर लिखना जरूरी है? ओए एक भी वाटर कम कर दिया ना सब गलत हो जाएगा, समझा। आयरन पायराइट, ये पायराइट किसकी वजह से कहते हैं? एस टू की वजह से। इसे फूल्स gold भी कहते हैं, फूल्स gold. ये सोने की तरह दिखता है, मतलब समझ रहे हो, लोखंड है और दिखता gold जैसा है, उल्लू बना देता है हमको। हाँ सर इसमें बनाने का क्या है? देखो इधर सिडराइट, सिडराइट क्या होता है? F E C O three, मतलब कार्बोनेट ओर। वो आपको ऐसे देंगे the carbonate ore of iron is, आपको चार ऑप्शन मिल गया, magnetite, limonite, iron pyrite, siderite. तब आपको चुनना है कि कौन सा उसमें कार्बोनेट है। नेक्स्ट देखो copper, chalcopyrite, chalcocite, cuprite. Okay, यहाँ पे देखो chalcopyrite C U F E S two है ये, ठीक है, जिसे आप चाल्कोसाइट भी कहते हो। और नेक्स्ट क्या है? क्यूप्राइट सी यू टू ओ। लेकिन इसमें से इसका और कौन सा है? चाल्कोपायराइट या फिर चाल्कोसाइट कह सकते हो। और यहाँ पे देखो आयरन का और कौन सा है? हेमेटाइट। मतलब इन सब में से आयरन इजीली किसमें से निकल सकता है? हेमेटाइट से निकल सकता है। रोकड़ा भी किसमें कम लगेगा? हेमेटाइट में लगेगा। इजीली भी आएगा, रोकड़ा भी कम लगेगा, तो बाय और हो गया ना। जिंक का देखो, zinc blende, blende S two minus sulphide ore है, zincite O two minus oxide ore है, और फिर calamine Z N C O three carbonate ore है। इसमें इसका जो बोलते हैं ना, ये सारे जो मैंने आपको बोले zinc sulphide, zinc oxide, zinc carbonate, माफी चाहूंगा, ये सारे मिनरल हैं और एक्चुअल में इसका और ये है। metallurgy आप सब ऑलरेडी अवेयर हो, टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ चुके हो। metallurgy क्या होता है? The process of extraction of metal from its ore.
यूजिंग वेरियस प्रोसेसेस, उसी को क्या कहते हैं? metallurgy. अब metallurgy देखिए अलग-अलग टाइप की होती है, पायरोमेटलर्जी होती है, हाइड्रोमेटलर्जी होती है और इलेक्ट्रोमेटलर्जी होती है। चलिए, the commercial extraction of metal from their ore is called as metallurgy. Different methods are used for their extraction depending upon the nature of a metal and its ore. मतलब हम अलग-अलग तरीके से मेटल को उसके ओर से निकालते हैं। अब डिपेंड करता है कि मेटल कौन सा है, डिपेंडिंग अपॉन मेटल हम अपना तरीका फॉलो करते हैं। पायरोमेटलर्जी, पायरोमेटलर्जी, ये पायरो शब्द का मतलब समझ रहे हो? हाँ सर, पारो ने कहा पढ़ाई छोड़ दो, आप कह रहे हो पढ़ाई करो सर, वही पारो ना। अबे ये पायरो अलग है, ये पायरो मतलब होता है heating at a high temperature. मतलब इसमें हम लोग क्या करते हैं, मेटल का जो कंबाइंड फॉर्म होता है ना उसको हाई टेम्परेचर पे गर्म करते हैं और उसमें रिड्यूसिंग एजेंट भी यूज करते हैं जैसे कार्बन, हाइड्रोजन और aluminium. इसी प्रोसेस को अपन क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? पायरोमेटलर्जी। याद रखना बहुत हाई टेम्परेचर होता है, मेटल मेल्ट भी हो जाता है। अब सुनिए काम की बात, सर ये कार्बन, हाइड्रोजन, aluminium क्यों यूज करते हैं? क्योंकि जो मेटल होता है उसके साथ ऑक्साइड होता है। क्या होता है? ऑक्साइड। तो ऑक्सीजन को ये लोग ले लेते हैं, ऑक्सीजन को ये लोग क्या करते हैं, ले ले लेते हैं, और जो मेटल होता है वो फ्री फॉर्म में बच जाता है। आए समझ में साथियों? जो दूसरा आता है वो है हाइड्रोमेटलर्जी। हाइड्रो शब्द का मतलब ही आप समझ रहे हैं कि पानी, मतलब जो मेटल है उसको सोल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। किस में कन्वर्ट कर देते हैं? सोल्यूशन फॉर्म में। और फिर उसमें से हम लोग मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं। क्या करेंगे? सिंपल सी बात है, मेटल से ज़्यादा reactive metals उसमें डाल के, मतलब मेटल को डिस्प्लेस करने वाला सब्सटेंस उसमें डाल देते हैं। मतलब मेटल का जैसे कंबाइंड फॉर्म है, जैसे, जैसे एक एग्जांपल देता हूँ आपको, मान लीजिए सी यू एस ओ फोर का सोल्यूशन है, उसके अंदर आपने जिंक डाल दिया तो आपको क्या मिल जाएगा, Z N S O four plus C U. आ रहा है समझ में? तो सी यू बाहर आ जाएगा। बट हालांकि ये प्रोसेस हम नहीं करने वाले हैं क्योंकि जो copper है वो काफ़ी महंगा है, सॉरी जिंक जो है वो भी काफ़ी महंगा है, तो जिंक के एक, जिंक को खर्चा करके हम copper को नहीं लाएंगे क्योंकि जिंक भी क्या हो रहा है, सल्फेट फॉर्म में कंज्यूम हो जा रहा है। आया समझ में? तो ये जो रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे है ये कौन है? जिंक है, क्योंकि रिड्यूसिंग एजेंट खुद क्या हो जाता है, ऑक्सीडाइज। आया समझ में? तो इस प्रोसेस को क्या कहेंगे, हाइड्रोमेटलर्जी। अब देखिए नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रोमेटलर्जी। नाउ क्वेश्चन आता है व्हाट इज इलेक्ट्रोमेटलर्जी। तो इसमें देखिए, इसमें कुछ कुछ मेटल ऐसे होते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, मतलब इनके केस में आप रिड्यूसिंग एजेंट नहीं यूज कर सकते, मतलब इनको डिस्प्लेस करना काफी मुश्किल है। और अगर आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ चुके हो तो आपको पता होगा ये मेटल जो है ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में टॉप पे आते हैं या हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव है। ओके, या फिर आप बोल सकते हो कि इनका जो रिडक्शन पोटेंशियल है वो बहुत कम है, ये जल्दी रिड्यूस नहीं होंगे। तो ऐसे केस में हमको क्या करना होता है, हम लेते हैं ये कुछ ऐसा ऐसा डिवाइस, और इसमें ले लेते हैं दो रॉड, ओके, और अपने मेटल का मोल्टन सॉल्यूशन इसमें ले लेते हैं, ओके, और एक हो जाता है इसमें, इसको हम कनेक्ट कर देते हैं एक्सटर्नल सोर्स ऑफ बैटरी। तो ये हो गया नेगेटिव, ये हो गया पॉजिटिव, मतलब ये साइड हो गया कैथोड और ये साइड हो गया एनोड। ओके, इस तरह से हम अलग कर देंगे। जैसे A L two O three जिसे हम एल्यूमिना कहते हैं, इसे हम अलग करते हैं ग्रेफाइट रॉड के प्रेजेंस में, ग्रेफाइट के प्रेजेंस में इसकी इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं। तो होता क्या है, टू ए एल थ्री प्लस तीन इलेक्ट्रॉन लेके क्या हो जाता है, ए एल बन जाता है, और जो ऑक्सीजन है ओ माइनस टू, ये कार्बन से रिएक्ट होके क्या दे देता है, सी ओ टू। ओके, ऐसे आया समझ में, ऐसे होता है प्रोसेस। ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और यहाँ पे aluminium आ जाता है। तो ये हुआ electrometallurgy by means of electric current, मतलब करंट के हेल्प से हम मेटल को अलग करते हैं, क्योंकि मेटल क्या होता है, हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव। तो सर इसके कुछ एग्जाम्पल भी तो हमें दे दीजिए। जैसे एग्जाम्पल ले लो आप, जैसे aluminium हो गया, ओके, सोडियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ये सारे, ये सारे के केस में हम यही यूज करते हैं। आया समझ में? चलिए आगे देखते हैं। Steps involve in the process of extraction, मतलब कौन कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं, ये सब ऑलरेडी आप मेरे ख्याल से आप टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ चुके हो, ये जस्ट एक रिवीजन है, तो भी आप इसे देख लो। Extraction of iron has been known to Indian since 700 BC। 700 BC मतलब 700 बिफोर क्राइस्ट, ओके, क्राइस्ट के जन्म के 700 साल पहले से। ओके, मतलब जनरली हम लोग क्या लेते हैं कि जो क्राइस्ट का जन्म है तब से हम लोग साल को गिनना स्टार्ट करते हैं। तो जब 700 बीसी था तब से इंडियंस को पता है कि आयरन को एक्सट्रैक्शन कैसे करते हैं। अगर मैंने बिफोर बोल दिया हो तो माफ कीजिएगा, तब से है, ठीक है। Indian blacksmiths also knew the thermo mechanical process for forging. Forging और इंडियन ब्लैकस्मिथ मतलब क्या, लोहार। ओके, लोहार लोग, उनको ये पता था कि आयरन को गर्म करके अगर उसको हैमरिंग किया जाए तो उसके शेप को हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो देखिए आप, आयरन को एकदम रेड हॉट किया जाता है और फिर उसे हथौड़े से पीटा जाता है, और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, फॉर्जिंग कहते हैं।
आया समझ में? During archaeological studies in Harappa, Madhya Pradesh, different iron objects belonging to middle iron age were found. मतलब मिडल iron एज जो था उसके बहुत सारे जो ऑब्जेक्ट हैं वो हमें मिले। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। Famous iron pillar in Delhi, Delhi में जो बहुत ही फेमस iron पिलर है ये 1300 साल पुराना है, और पता है उसकी स्पेशलिटी क्या है? उसको अभी तक रस्ट नहीं लगा है। आ रहा समझ में? ऐसे यूँ का यूँ वो टाइट खड़ा है, आप जाके देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो एक्सट्रैक्शन में सबसे पहला प्रोसेस आता है कॉन्सेंट्रेशन। अब कॉन्सेंट्रेशन मतलब क्या? जितना हो सके उतना इंप्योरिटी को आप निकालो, जितना हो सके इंप्योरिटी को आप निकालो। समझ में आ रहा है? जैसे आपने और ले लिया bauxite A L two O three dot two H two, ठीक है, और इसमें सिलिका की इंप्योरिटी है, तो जितना हो सके उतना ज्यादा सिलिका को निकालो, तो होगा क्या, ओवरऑल सिलिका कम हो जाएगा, तो जो अपना ओर है वो क्या हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा। चलिए ऐसा एग्जाम्पल देते हैं। मान लीजिए आपके ओर में टोटल 100 ग्राम बॉक्साइट है, बॉक्साइट है मतलब A L two O three dot two H two O, मतलब 100 ग्राम में ऐसे 40 gram A L two O three dot two H two O है, और इसमें 60 ग्राम सिलिका की इंप्योरिटी है। अब आपने क्या किया, आपने इस ओर को प्यूरिफाई किया, कॉन्सेंट्रेट किया, और इसमें से 40, मतलब 40 से 50 ग्राम सिलिका आपने निकाल दिया। तो अब जो हमारा ये पहले 100 ग्राम था, अब ये कितना हो गया, 50 ग्राम, क्योंकि इसमें से आपने क्या किया, 50 ग्राम सिलिका निकाल दिया। तो अब जरा देखो, इस 50 ग्राम में अब अपना desired product that is A L two O three two H two O कितना है, 40 ग्राम है, इंटू 100 कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, फोर फाइव पॉइंट एट, मतलब 80% हो गया। और यही परसेंट पहले चेक कीजिए, 40 था 100 में से, तो कितना हो गया, 40%। मतलब कॉन्सेंट्रेशन करने के बाद जो डिजायर्ड प्रोडक्ट है उसका परसेंटेज बढ़ जाता है। मतलब इम्प्योरिटी को जितना हो सके उतना ज़्यादा निकालना होता है। अब उसके अलग-अलग मेथड होते हैं, ठीक है। अब इम्प्योरिटी को हम लोग गैंग नाम से भी बुलाते हैं, गैंग बोलिए या फिर मैट्रिक्स बोलिए, ठीक है। अब आगे देखिए, after mining the ore from the earth crust, it is subjected to concentration. In this step, impurities termed as gangue are removed from the ore and ore gets concentrated. ओए, इसको कोई गंगू नहीं बोलेगा, इसको गैंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गैंग, गंगू नहीं। कैसा अजीब लगता है ना गंगू सुनने में, ठीक है। आगे देखिए, the sand, mud and other unwanted impurities which remain mixed with the ore deposit are called as gangue. या फिर आप इसे ऐसे सैंड मतलब क्या है? सिलिशियस, सिलिका होगा उसके अंदर। मड है मतलब कीचड़ जैसी चीजें। अदर अनवांटेड इम्प्योरिटी, कीचड़ के अंदर भी तो सिलिका ही होता है। And other unwanted impurity which remain mixed with the ore deposit are called gangue. या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो the earthy siliceous and unwanted impurity, मतलब जो नहीं चाहिए और वो हमारे डिजायर्ड मेटल के साथ होती है तो उसे अपन क्या कहते हैं? गैंग कहते हैं। ओके, अब देखिए कॉन्सेंट्रेशन प्रोसेस के दौरान होता क्या है, गैंग को जितना हो सके उतना ज़्यादा हम लोग अलग कर देते हैं और उसके लिए बहुत सारे प्रोसेस यूज करते हैं, जैसे washing, hydraulic classifier, magnetic separation, froth flotation, ये सब कुछ हमने टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा है। और अगर आपका उस पर कमांड नहीं है तो आप जाके हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के साइंस की प्लेलिस्ट में इसे जाके पूरा अच्छे से पढ़ सकते हैं। The method chosen for concentration depends upon the nature of ore. अब इनमें से कॉन्सेंट्रेशन के लिए कौन सा मेथड यूज करेंगे ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कि मेटल कौन सा है और उसके साथ वाली इम्प्योरिटी कौन सी है। ओके, कोई कोई मेटल मैग्नेटिक होते हैं, इम्प्योरिटी नॉन मैग्नेटिक होती है, तो उसे मैग्नेटिक सेपरेशन से अलग कर देते हैं। किसी किसी केस में मेटल जो होता है वो ज़्यादा डेंस होता है और इम्प्योरिटी लाइट होती है, तो उसे हाइड्रोलिक क्लासिफिकेशन से अलग कर देते हैं। और किसी किसी में क्या होता है, जो मेटल है और इम्प्योरिटी है उसमें ज़्यादा ना डेंसिटी का फ़र्क है ना कोई मैग्नेटिक है, तो फिर उसके लिए अलग मेथड यूज़ होता है फ्रॉथ फ्लोटेशन। और froth flotation generally sulphide ore के लिए यूज़ होता है। किसके लिए? सल्फाइड ओर के लिए, क्योंकि वो कोवेलेंट नेचर की होती है और वो मोस्टली क्या करती है, ऑयल पार्ट में चले जाती है, जिसे हम फ्रॉथ भी कहते हैं। तो ये था हमारा पूरा बेसिक metallurgy का। अब आने वाली क्लास में हम पढ़ने वाले हैं extraction of iron from hematite ore using blast furnace. मतलब आयरन का एक्सट्रैक्शन करेंगे हेमेटाइट्स ओर से, और क्या यूज करेंगे उसके लिए, ब्लास्ट फर्नेस। ब्लास्ट फर्नेस एक डिवाइस है जिसके अंदर मेनली आयरन का हम क्या कराते हैं, रिडक्शन कराते हैं। ठीक है, तो आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और मिलते हैं हम एक और नई वीडियो के साथ अपने नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए बाय बाय।